जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 9 का जो एक तारीख को Ardhvarshik pariksha होने जा रहा है SA1 का, उसके गणित के कुछ इंपॉर्टेंट सवालों को हम लेकर आ रहे हैं आपके लिए, ताकि आप लोगों का आखिरी समय में कुछ हेल्प हो सके हमारे द्वारा। तो आशा करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आएगा। तो आज जो अभी इससे पहले भी हमने एक त्रिभुज वाला जो है चैप्टर को डिस्कस किया था इसके पहले वाले वीडियो में, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिएगा, प्ले लिस्ट में उसका लिंक मैंने डाल दिया है। आज जो हम करेंगे रेखा और कोण, ये भी आपके सिलेबस में है। तो चलिए यहाँ पे जो है शॉर्टकट में हम लोग देखेंगे कुछ ऐसे सवाल जो कि आपको आने चाहिए। देखिए सबसे पहला सवाल जो है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर, यहाँ पे कह रहा है आपसे कि दो बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखा क्या कहलाएगी। तो दो बिंदुओं को मान लीजिए यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, इसको अगर जोड़ रहा है तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, ठीक है, ये बात आपसे पूछा गया है, ठीक है। और ऑप्शन आपको दे देता है यहाँ पर, इसी ऑप्शन को देखकर आपको आंसर कर। तो उसको जो हम लोग कहते हैं उसको हम लोग रेखा खंड कहते हैं। क्या कहते हैं? रेखा खंड कहते हैं, ठीक है। याद रखिए न्यून कोण जो होता है हमारा सबको पता है, न्यून कोण का मान जो होगा वो हमेशा 90 से क्या होगा, अधिक होगा या 90 से कम होगा, तो वो 90 से हमेशा कम होता है, ठीक है। एक पूर्ण कोण की बात करेगा, जो पूरा कोण होता है, एक पूर्ण कोण बनता है आपका 360 में, यानी कि देखो यहाँ से यहाँ ये 90 बनता है, फिर इधर 90 बनता है, नीचे 90 बनेगा, इधर भी 90 बनेगा, नौ चौके कितना हो जाएगा 360। तो एक पूर्ण कोण बनकर तैयार होता है। प्रतिवर्ती कोण क्या होता है, ठीक है, ये भी आपसे क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। तो ये 180 से अधिक 360 से कम वाले कोण को प्रतिवर्ती कोण बोलते हैं, ठीक है। अगला सवाल, एक सरल कोण का मान आपको बताना है। तो जो सरल कोण होता है आपका वो 180 डिग्री होता है। क्यों? क्योंकि इसको हम लोग बोलते हैं सरल रेखा, और इस पर जो एंगल बनता है इधर 90 और इधर 90, तो दोनों मिलाकर जो एंगल बना इस पर तो 180 का बना, तो 180 किस पर बनता है? सरल रेखा पर बनता है, इसलिए 180 को सरल कोण कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका एक अधिक कोण का मान क्या होगा? तो देखिए जो अधिक कोण का मान होता है ना वो 90 से अधिक और 180 से कम होगा, याद रखिएगा 90 और 180 से बीच में होगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका वह कोण जो 90 से अधिक और 180 से कम होता है वो क्या कहलाता है? तो ऐसे कोण को हम लोग अधिक कोण कहते हैं, 90 से अधिक और 180 से कम, ठीक है। वह कोण जो 0 से अधिक होगा और 90 से कम होगा वह कौन कौन कहलाएगा? तो वो कहलाएगा आपका न्यून कोण कहलाएगा, ठीक है, इसको याद रखना है। वह कोण जो 180 से अधिक और 360 से कम होगा वो क्या कहलाएगा? तो वो हो जाएगा आपका प्रतिवर्ती कोण कहलाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। दो कोण जिनका योग 180 के बराबर होता है उसको क्या बोलते हैं? तो वो दोनों को क्या आता है? संपूरक कोण होता है। दो कोण होगा, अगर उन दोनों को जोड़िएगा 180 हो जाएगा, तो उसको हम लोग संपूरक बोलते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये अच्छा सवाल है और एग्जाम में भी बार बार पूछता है। अब आते हैं ये वाला सवाल जो एग्जाम में पूछा जाता है, बोलेगा पूरक कोण निकालने के लिए, कुछ मत कीजिएगा, दो चीज़ होता है हम आपको बता देना चाहते हैं, एक होता है पूरक, एक बोलेगा आपको संपूरक निकालने। पूरक देखिए छोटा वर्ड है, संपूरक बड़ा वर्ड है। पूरक निकालने बोलेगा 90 में घटा के बताइएगा, संपूरक निकालने बोलेगा 180 में घटा के बताइएगा, काम खत्म हो जाएगा। जैसे यहाँ पे बोला आपको 20 का पूरक निकालने, तो 90 में 20 को घटा दीजिए, कितना आएगा 70, ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए अब आएगा दो कोण जिनका योग 90 के बराबर होता है वो क्या कौन सा कोण कहलाता है? तो 90 अगर बोलेगा तो हमने आप बताया आपको पूरक हो जाता है, ठीक है।
पैंतालीस का पूरक निकालने बोलेगा तो पैंतालीस का पूरक का मतलब हमने बोला पूरक बोलेगा तो नब्बे में घटा दीजिएगा, नब्बे में पैंतालीस घटाइएगा तो पैंतालीस आएगा, पैंतालीस इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से आप पूरक वाला सब अपने से निकाल लीजिएगा, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम बर्बाद न करते हुए जो इंपॉर्टेंट सवाल है संपूरक, अब ठीक संपूरक पे आ जाइए। संपूरक में मैंने आपको बोला ना एक सौ अस्सी में घटाइएगा तो जैसे ही आप एक सौ अस्सी में एक बीस को घटाइएगा तो आपको यहाँ पर एक सौ साठ मिलेगा, एक सौ साठ आपको ऑप्शन सी में है, यही आपका आंसर हो जाएगा। यानी पूरक बोले तो नब्बे में घटाइए, संपूरक बोले तो एक सौ अस्सी में घटाइए। जैसे यहाँ पे आपको बोला चौंसठ का संपूरक क्या होगा, तो एक सौ अस्सी में आपको चौंसठ घटाना होगा, दस में से चार गया छः, आठ में से छः जाएगा दो, एक सौ छब्बीस कहाँ है, ऑप्शन सी में है, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग जितने भी संपूरक का एंगल है ये सब आप निकाल लीजिएगा, ठीक है। ये सब आपका जो है आसान है, बहुत ही आसान है, आप इसको बना सकते हो, ठीक है ना। अब बहुत सा सवाल जो है यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर आपको इस तरह का सवाल जब आएगा तो बच्चे इसको छोड़ कर आ जाते हैं एग्जाम में। बहुत ही आसान है। देखिए ये मछली का मूड़ी होता है, ठीक है, यानी जिसको मुंह बोलते हैं, ठीक है। ये मुंह खुला हुआ है, इसको ऐसे कर दो। इधर बड़का लड्डू रहता है, पेट में छोटका लड्डू रहता है, तो जो खा लेगा वो पेट में चल जाएगा, तो छोटा वाला को खा लेता है, बड़ा वाला लड्डू मुँह में फंस जाता है। बस इतना सा ध्यान रखना। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पर जो है ध्यान से देखोगे इधर जीरो है, तो जीरो जो है, जीरो जो है आपका ये कहाँ है, मछली के मुंह पेट में है, तो यानी कि ये छोटा हो गया, जीरो छोटा है और एक्स क्या है, बड़ा है, तो यानी कि जीरो एक्स से बड़ा है, तो जीरो जो है वो एक्स से क्या है, बड़ा है, ठीक है। और, और क्या है, फिर इधर मछली का मुंह इधर नब्बे है, तो यानी कि नब्बे एक्स कहाँ चला जाएगा, मछली के पेट में, तो नब्बे से ये कितना हो गया, छोटा हो गया, तो ये एक्स कितना होगा, नब्बे से जब ये एक्स छोटा हो गया तो ये क्या हो जाएगा, न्यून कोण हो जाएगा, नब्बे से छोटा होगा तो क्या हो जाएगा, न्यून कोण हो जाएगा, तो ये न्यून कोण हो जाएगा। तो थोड़ा सा दिमाग लगा के, लॉजिक लगा करके आपको वहाँ पे समझना होगा, नहीं समझिएगा तो आप आंसर नहीं कर पाइएगा। एक सवाल और बताते हैं इसके जैसा, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। देखिए अब ये मछली का मुंह है, ये नब्बे कहाँ चला गया, मछली के पेट में, तो यानी y जो है ये नब्बे से क्या हो गया, बड़ा हो गया, y नब्बे से क्या हो गया, बड़ा हो गया, तो नब्बे से बड़ा है लेकिन एक सौ अस्सी से छोटा हो गया, क्योंकि एक सौ अस्सी बड़ा हो गया और ये पेट में चला गया, तो एक सौ अस्सी से छोटा है, तो नब्बे से बड़ा एक सौ अस्सी से छोटा, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, अधिक कोण बोलते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो इसी प्रकार से आप लोगों को अब ये वाला देख लो, ये वाला जो है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट को ध्यान से देखिए। यहाँ पे बोला एक सौ अस्सी जो है यहाँ पे छोटा हो गया जेड से, एक सौ अस्सी से छोटा है लेकिन जेड जो है एक सौ अस्सी से बड़ा है और तीन सौ साठ से छोटा है, यानी कि एक सौ अस्सी और तीन सौ साठ के बीच वाला, तो एक सौ अस्सी तीन सौ साठ के बीच वाला कोण को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रतिवर्ती कोण बोलते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। इस प्रकार से आप थोड़ा सा दिमाग लगा करके बनाओगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा और सब सवाल आपका बनता जाएगा। एक बिंदु के चारों ओर कभी चारों ओर के सभी कोणों का योग कितना होगा, कोई बिंदु है इसके चारों ओर का कोण कितना हो जाता है, तीन सौ साठ हो जाता है, हमने बताया आपको। उस कोण का माप क्या होगा जो अपने पूरक के बराबर होता है, देखिए पूरक बोलेगा तो नब्बे वाला, ठीक है ना, नहीं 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 पूरक के बराबर होगा तो पैंतालीस होगा, ठीक है। इस तरह का आप लोग बना लेना, ठीक है। दो रेखाएं एक दूसरे के कितने बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगी, कोई कोई भी दो रेखा है, ठीक है, ध्यान से देखिए, कोई भी दो रेखा है, एक बिंदु को ये रेखा इधर जाएगी, तो परिच्छेद करेगा तो एक ही बिंदु पे करेगा ना, ऐसा थोड़ी ऐसे जाके फिर घूम के आएगा, ऐसा नहीं होता है। प्रतिच्छेद करेगा तो एक बिंदु पे करेगा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। दो समांतर रेखाएं एक दूसरे को कितने बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगी, तो दो समांतर रेखा जब बोल देगा ना तो समांतर रेखा कभी भी प्रतिच्छेद नहीं करेगी। देखिए ये एक समांतर रेखा का मतलब है दोनों के बीच की दूरी सेम, यहाँ पे इतना दूरी, यहाँ पर भी इतना दूरी, यहाँ पर भी इतना दूरी, यहाँ पर भी इतना दूरी, कभी भी ये दोनों टकराएगा ही नहीं, कभी भी एक दूसरे को काटेगा नहीं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो समानांतर यानी पैरेलल का मतलब यही होता है, ठीक है। अब चलते हैं जो जो इंपॉर्टेंट है वो जल्दी जल्दी आपको दिखा देते हैं। अब आपको इस तरह का सवाल भी एग्जाम में देखने को मिल सकता है। अगर फिगर दे देगा, फिगर देने के बाद आपसे एक्स का वैल्यू पूछेगा तो आपको पता है कि यहाँ से यहाँ तक का एंगल जो होता है 180 का होता है। अगर ये 50 है तो ये कितना होगा, 30 होगा, 180 होगा तो 30, और 130 होगा तो 130 कहाँ है, ऑप्शन बी में आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बात समझ में आया कि नहीं, तो ये हो गया आपका आंसर। अब चलिए यहाँ पर आइए, क्वेश्चन नंबर 50 में देखिए, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे कह रहा है कि ए ओ बी एक सरल लिखा तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। अब ये टू एक्स है, ये अस्सी है, दोनों मिला के कितना होगा, देखिए ये टू एक्स है और ये इधर वाला कितना है अस्सी है, तो दोनों मिला के कितना होना चाहिए, 180 होना चाहिए, क्योंकि एक सरल रेखा पे 180 होता है। अब ये 80 उधर जाके घट जाएगा, ठीक है, तो टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ हो जाएगा, अस्सी तो उधर जाके घटेगा। दो से ये कितना बार में कटा, पचास बार में, तो एक्स का वैल्यू कितना आया पचास, तो एक्स का वैल्यू पचास डिग्री हो जाएगा। ऑप्शंस देख लीजिए, जहाँ पे ऑप्शंस होगा वही आपका आंसर हो जाएगा। पचास डिग्री ऑप्शन सी में आपको दिख रहा है। बात समझ में आया कि नहीं, सेम टू सेम था, ये इंग्लिश में है, ठीक है। अब वही चीज़ देखिए यहाँ पर सेम टू सेम है, एक डायग्राम आपको दिखेगा। अब ये बयालीस है, यहाँ पे एक्स है, तो बयालीस में ये एक्स का वैल्यू कितना होगा जिसको जोड़ने से एक सौ अस्सी हो जाएगा। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये हो जाएगा एक सौ अड़तीस, एक सौ अड़तीस में दो दोगे चालीस और चालीस एक सौ अस्सी, यानी ऑप्शन सी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो थोड़ा सा दिमाग लगा कर अगर आप लोग देखोगे तो बहुत ही अच्छा है। ये वाला सवाल एग्जाम में आता है, ठीक है, बच्चे घबरा जाते हैं देख करके, लेकिन घबराना नहीं चाहिए, बहुत ही आसान है। ये सत्तर है, ये तीस है, कितना होगा, सत्तर तीस कितना हो जाता है, अस्सी। हम बना के नहीं, हम बिल्कुल आप लोगों को मौखिक दिखा रहे हैं, कोई भी मैथ हम बना नहीं रहे हैं, बिना पेन कॉपी का मैथ बता रहे हैं आप लोगों को, ठीक है। इसीलिए कहते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, फाइनल एग्जाम की ऐसी तैयारी होगी, ऐसी तैयारी होगी कि कोई भी आपको टक्कर देने वाला ना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे सत्तर है, ये तीस है, सत्तर और तीस मिला के कितना हो गया बाबू, एक, एक सौ, बचा कितना अस्सी, क्योंकि भैया एक लाइन में कितना होता है, एक सौ अस्सी होता है। तो ये सत्तर ये तीस कितना हो गया एक सौ, तो ये बचेगा कितना अस्सी, तो अस्सी कहाँ है ऑप्शन ए में, ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा। अब आइए इस वाले डायग्राम को देखिए, किसी भी सवाल में कोई फॉर्मूला लगा रहे हैं, कोई जोड़ घटाव माइनस कर रहे हैं नहीं, सिर्फ आपका माइंड के साथ खेल रहे हैं और आपके माइंड के साथ खेल खेल करके आपको सारा मैथ बता देंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप लोगों को पता है ये वाला समकोण है नब्बे, तो ये ऑलरेडी पहले से नब्बे, ये नब्बे है, ठीक है, ये नब्बे है। अब यहाँ पे देखिए ये वाला जो एक्स है ये टू एक्स है, ठीक है, तो ये नब्बे है तो ये भी तो नब्बे होगा। अब भूल जाओ यहाँ पे एक्स है टू एक्स, इसको भूल जाओ, जब भी कभी समकोण बनता है तो इधर भी तो बनेगा, अगर ये नब्बे है तो इधर भी नब्बे नब्बे बनेगा, नब्बे बनेगा, यानी कि टू एक्स और एक्स को अगर हम जोड़ दें, यानी टू एक्स को अगर एक्स को हम जोड़ दें तो ये नब्बे के बराबर हो जाएगा, यानी तीन एक्स हो जाएगा। तो तीन एक्स आपका किसके बराबर है, नब्बे के बराबर है, तो तीन से इसको काटोगे तो तीस बार में एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा तीस। कहाँ है आपका ऑप्शन सी। बात समझ में आया कि नहीं? चलिए तो ये हो गया आपका। सेम इसी प्रकार से यहाँ पे देखिए ये वाला सवाल को देखिए ध्यान से, हमें पता है कि एक रेखा पर 180 बनना चाहिए, तो पाँच एक्स यहाँ पे, एक एक्स यहाँ पे, छः एक्स है, और छः एक्स का वैल्यू कितना होना चाहिए भैया, 180 होना चाहिए। छः से काटोगे तो ये कट जाएगा 30 बार में, तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा 30। कहाँ है भैया, ऑप्शन बी में आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आया? चलिए आशा करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी वाले आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। इस वीडियो को सपोर्ट किया था मनीष ने गढ़वा से, संतोष कुमार ने रांची से, सो, सोनू रजक ने हजारीबाग से, साहिल ने कोमल पाकुड़ से, लकी ने संतोष कुमार ने प्रिंस राज दुमका से, पायल प्रतापगढ़ से, माहिरा परवीन धनबाद से, अंजलि डाल्टनगंज से, मनीष गढ़वा से, पायल बिट्टू झुमरी तलैया से, बुद्धू खरसवा से, बबीता जामताड़ा से, दृष्टि महतो जमशेदपुर से और अर्जुन गोपे सिंह भूम से। यदि आप भी हमारे इस चैनल को और इस वीडियोस को सपोर्ट करना चाहते हैं तो अपना नाम और अपने शहर का नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.